हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका इंटरव्यू क्लासेस में। बात करेंगे अपने कक्षा नौवीं के जो इंग्लिश का पेपर होने वाला है, ईयरली एग्जामिनेशन यानी वार्षिक परीक्षा, उसमें पेपर कैसा आने वाला है, किस टाइप से आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और किस टाइप का पेपर आएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि आपके सिलेबस में परिवर्तन हुआ। कहने का मतलब कुछ टॉपिक्स हटा दिए गए, सभी सब्जेक्ट में हटाए गए, ठीक है ना। अगर आपको सब्जेक्ट का कंप्लीट सिलेबस नहीं पता है तो अपने चैनल पे प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें कौन-कौन से टॉपिक हटाए हैं। अगर आपके पास नई वाली बुक्स नहीं है, 2023 वाली बुक्स नहीं है, तो आप वो देख सकते हैं, ठीक है ना। और उसके अनुसार आपका पेपर पैटर्न भी अलग है, तो सभी सब्जेक्ट का अलग है। तो ये हम बात करेंगे इस वीडियो में इंग्लिश का, ठीक है ना, कंप्लीट सोल्यूशन करेंगे इसका, ठीक है ना। और उसके बाद में आपके जो विज्ञान, सामाजिक, गणित, SST, ठीक है ना, SST मतलब सामाजिक, संस्कृत, हिंदी, इन सभी के पेपर का कंप्लीट सोल्यूशन आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है ना। तो चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलें, ठीक है ना। अब चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस पेपर का सोल्यूशन। जो आपको पहले सेक्शन ए मिलेगा उसमें आपको दो अनसीन पैसेज मिलेंगे। क्या मिलेंगे? दो अनसीन पैसेज। अनसीन पैसेज का मतलब ये होता है क्या, unseen, unseen passage. Unseen passage का मतलब ये पैसेज ऐसे होंगे जो आपकी बुक में नहीं होंगे, ठीक है ना, मतलब आपकी बुक में आपने नहीं पढ़े होंगे, कहीं से भी आ सकते हैं। अब इनकी खास बात क्या है कि पहला जो पैसेज मिलेगा ये 10 नंबर का तो है ही, लेकिन इसमें 10 एमसीक्यूज होंगे। एमसीक्यूज का मतलब ये हुआ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी बहु वैकल्पिक प्रश्न। आपको पैसेज पढ़ना है और सही से आंसर करना है, ठीक है। ये रहेगा सेक्शन ए। अब पहले हम करेंगे सेक्शन ए का सोल्यूशन, उसके बाद में जाएँगे सेक्शन बी में, उसमें कैसे क्वेश्चन आएँगे सबके बारे में बात करेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं। फिर बात करेंगे ग्रामर सेक्शन में कितना चेंज हुआ, क्या चेंज हुआ, कौन-कौन से टॉपिक आएँगे और कैसे टॉपिक आएँगे, ठीक है ना। फिर देखिए अपने यहाँ पे है, इस पैसेज को आपको पढ़ना है, ठीक है। तो फटाक से मैं इसको पढ़ लेता हूँ ताकि हम आराम से नीचे जो क्वेश्चन दे रखे हैं उनके आंसर ढूंढ पाए, ठीक है ना। Mohandas Karamchand Gandhi was born to a Hindu family on October second 1869 in India. Gandhi ji का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनसत्तर को हिंदू परिवार में हुआ, भारत में ही हुआ, ठीक है ना। He was a lawyer, politician, politician, social activist and writer who became the leader of the nationalist movement against the British. British के खिलाफ जो नेशनलिस्ट मूवमेंट था उसके खिलाफ वो लीडर रहे थे, अंग्रेजों के सामने खड़े थे, ठीक है ना। Rule of India. Today he is the best, he is best known for being a symbol of peace, humility, wilful poverty as thirteen. आज वो भारत में क्या है, शांति के प्रतीक माने जाते हैं, गरीबी से बाहर लाने वाले व्यक्ति माने जाते हैं लोगों को। At thirteen एट थर्टीन जब तेरह साल के थे, Gandhi was married to a girl who was the same as age as he. जैसे गांधी जी तेरह साल के थे तो इन्हीं की उम्र की एक लड़की के साथ इनका विवाह कर दिया गया। He travel to London in 1888 to study law and graduate in 1891 ठीक है ना, लंदन गए इस समय, ठीक है, अठारह सौ अट्ठासी में पढ़ाई के लिए, कानून की पढ़ाई, ठीक है ना, और ग्रेजुएट हो गए अपने तीन साल बाद इक्यानवे में, ठीक है। After attempting but failing to practice law in Bombay India, Gandhi accepted a job offer in South Africa. अब क्योंकि लॉ की पढ़ाई करने के बाद उन्होंने ये जो प्रोफेशन था इसको रिजेक्ट कर दिया था, लॉ की प्रैक्टिस उन्होंने नहीं की थी, इंडिया में आके वापस मूवमेंट में जुड़ गए थे ये, ठीक है ना। He spend more than two decades there, और इन्होंने टू डेकेड्स कहने का मतलब दस साल को एक डेकेड बोलते हैं, ठीक है ना, पीरियड ऑफ टेन ईयर्स। यहाँ पे दो डेकेड इन बीस ईयर्स तक, बीस वर्षों तक ये कहाँ रहते हैं, साउथ अफ्रीका में रहते हैं, ठीक है। There this is also where he found his true passion for advocating civil rights in South Africa, where the Indian population mainly worked as poor laborers. South Africa के अंदर जो इंडियन थे वो पुअर मजदूरों की तरह काम करते थे। Gandhi experienced the oppression, oppression यानी मतलब होता है कि आ, उनको प्रताड़ित किया जाना या उनको दबा के रखना, ठीक है। रेसिज्म यानी उनके रेसिज्म कहने का मतलब रंग के आधार पे भेदभाव करना, ठीक है ना। In the country at first hand, उन्होंने जैसे ही देखा उनको लगा कि ये तो हो रहा है, अत्याचार हो रहा है। He was thrown off a train, उनको ट्रेन से बाहर फेंक दिया। Barred from hostel hotels reserved for whites only, और होटल में सिर्फ वाइट्स को ही रिजर्व रखा जाता, उनके लिए रिजर्व रखी जाती थी। And assaulted by a white mob, और वाइट मोब से उन्हें असॉल्ट किया जाता था, मतलब मोब यानी भीड़ होता है, वाइट मतलब यहाँ पे गोरे लोग हो गए, ठीक है ना। Like his fellow Indians he was not even allowed to walk on the pavement, pavement पे चलने के भी बाकी इंडियन की तरह इन्हें अनुमति नहीं थी। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। When was Gandhi ji born, Gandhi ji का जन्म कब हुआ? तो हमने अभी बात की 1869 में हुआ, ठीक है ना। अगला है at what age did he got married, ठीक है। तो ऊपर क्वेश्चन बात की जब तेरह साल के थे तब उनकी पत्नी भी लगभग तेरह की थी, ठीक है ना। Where did Gandhi ji go for study, study करने के लिए वो कहाँ गए थे? तो ऊपर देखिए स्टडी करने के लिए वो कहाँ गए थे, स्टडी करने के लिए लंदन, ठीक है ना। यहाँ हमने पढ़ा, ठीक है ना, लंदन गए थे टू स्टडी एजुकेशन, मतलब लॉ के हासिल करने के लिए डिग्री, ठीक है ना। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा अपना, लंदन, डी ऑप्शन, ठीक है। When did Gandhi ji graduate, graduate कब हुए थे? तो हमने पढ़ा अठारह सौ इक्यानवे में हो गए थे, ठीक है ना। यहाँ वापस चेक कर लेते हैं एक बार, ठीक है ना। ग्रेजुएटेड इन 1891 में, ठीक है, चलिए सही ऑप्शन है। अगला देखते हैं, where did Gandhi ji experience oppression and racism, कहाँ पे उनको ये एक्सपीरियंस हुआ? तो साउथ अफ्रीका की बात हो रही है ऊपर, ठीक है ना। For what Gandhi ji is known for, Gandhi ji किसके लिए जाने जाते हैं? पीस के लिए, शांति के प्रतीक है Gandhi ji.
What was his experience in South Africa, उनका एक्सपीरियंस साउथ अफ्रीका में कैसा था? पीस, बिटर, स्प्लेंडेड या नन। तो उनका खराब एक्सपीरियंस था, बिटर था, कड़वा था, खराब था। अगला है what is his true passion for, उनका ट्रू पैशन किसके लिए था कि पॉलिटिक्स, एडवोकेटिंग, लॉ या फिर डांसिंग। तो उनकी एडवोकेटिंग में था, ठीक है ना, एडवोकेट करना, वकालत करना उनका पैशन था, ठीक है। चेक करते हैं एक बार, ठीक है ना, यही पढ़ा है हमने, ठीक है ना, passion for advocating civil rights, ठीक है, ठीक है ना। अगला देखते हैं, नेक्स्ट है write the opposite of unmarried from the passage. Passage से अनमैरिड का हो जाएगा मैरिड, ठीक है ना। फिर राइट द सिमिलर, सिमिलर ढूंढना, इसमें अपोजिट ढूंढना था, इसमें सिमिलर ढूंढना। ये लास्ट वाले दो क्वेश्चन हर पैसेज में, पैराग्राफ में आपको इसी टाइप के मिलेंगे, ठीक है ना। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपके लिए शानदार एग्जाम के लिए पेपर्स मिलेंगे और एग्जाम में हूबहू क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, सेम टू सेम, ठीक है ना। चलिए देखते हैं। और इंग्लिश के लिए तो आपके most important application letter, email कौन सा आएगा, ठीक है ना, और किस हिसाब से आपको करना है, आपको कन्वर्सेशन मतलब जो दो लोगों के बीच में डायलॉग राइटिंग है वो सब कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है ना। मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर सब कुछ यहाँ पे आपको अवेलेबल रहेगा इस चैनल पे, ठीक है। अ, अपना दसवां क्वेश्चन था कि सिमिलर वर्ड पुअरनेस, पुअरनेस यानी होता है गरीबी। तो देखो रिचनेस तो इसका अपोजिट हो गया, ठीक है, वेल्दी भी अपोजिट हो गया, वेल्दी धनवान, मोब यानी होता है भीड़ होता है, यहाँ पे पॉवर्टी करेक्ट हो जाए, पॉवर्टी यानी होता है गरीबी, ठीक है। अगला देखते हैं, ये एक और पैसेज है अपने लिए, ठीक है ना। तो इस पैसेज को भी फटाक से पढ़ते हैं ताकि ध्यान रखिएगा पैसेज आपको अच्छे से डील करने हैं आपके एग्जाम के लिए, कम से कम चार से पाँच पैसेज आपको घूम फिर के वही आने हैं। और पिछली बार तो जो अपने पेपर अपलोड किए हुए हैं इस चैनल पे पिछले साल वाले, तो आप जाके देख सकते हैं कि पेपर मतलब जिला समान परीक्षा होगी आपके 9th में, ठीक है ना। तो उसी हिसाब से जिलों के पेपर जैसे होंगे ना, आपको पैसेज रिपीट मिलेंगे बार बार, ठीक है ना। तो आपको वो अच्छे से तैयार कर लेने हैं और अपने चैनल पे लगभग सभी जिलों के पेपर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है ना। शिवाजी इज़ द ग्रेटेस्ट, और ध्यान रखिए अगर आपको पेपर चाहिए तो आप जो है सीधे आप मैसेज डाल सकते हैं अपने इस नंबर पे eight double zero three four one two four double eight, ठीक है ना। इस ये व्हाट्सएप नंबर है, इस व्हाट्सएप नंबर पे अपना नाम, कक्षा और जिला, ठीक है ना, कि आप कौन से ज़िले के निवासी हैं। तो जैसे ही मान लीजिए आप जयपुर ज़िले के हैं, जोधपुर में पेपर हो गया तो आपको वो सेंड कर दिया जाएगा, ठीक है ना। मान लीजिए आप धौलपुर के हैं, ठीक है ना, आपके वहाँ पेपर होना बाकी है और किसी और ज़िले में हो गया तो आपको भेज देंगे, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आप इस व्हाट्सएप नंबर पे अपना नाम और अपनी कक्षा और जिला ज़रूर लिख देवें, ठीक है ना। चलिए अगला देखते हैं अपने।
नेक्स्ट है अपने Shivaji the greatest great was a very wise Shivaji जो कि ग्रेट और बहुत ही वाइस और ब्रेव किंग थे, ठीक है। When Aurangzeb imprisoned imprisoned का मतलब होता है जेल में डालना। हिम एट आगरा आगरा में इनको बंद कर दिया था। He thought of a clever plan उन्होंने एक बहुत ही चतुर योजना सोची एंड एस्केप्ड एस्केप्ड का मतलब होता है बच निकलना। From there in Maharashtra was 1666 वहाँ वो बच के निकल गए, भाग गए। At this the whole of filled with great joy और ऐसा होते ही जो अपने महाराष्ट्र था, जहाँ पे शिवाजी राज करते थे, वो पूरी खुशी से भर गए लोग वहाँ पे। Aurangzeb on the other hand दूसरी तरफ़ औरंगज़ेब गॉट फ्यूरियस बहुत ही गुस्से में आ गए, ठीक है। He broke all the treaties जितने भी ट्रीटी यानी जो संधियाँ कर रखी थी उन्होंने made by him with Shivaji and begin to सारी ब्रेक कर दी, संधियाँ सारी तोड़ दी और to trouble the small Maratha kingdom in many ways और छोटे छोटे जो किंगडम थे, राज्य थे, मराठा राज्य, उनको परेशान करना शुरू कर दिया औरंगज़ेब ने। Shivaji did not watch all this quietly लेकिन शिवाजी इसको चुपचाप देखने वाले नहीं थे। He at once decide to take suitable step for the face the new danger अब नए खतरे से लड़ने के लिए वो तैयार थे। He consulted his brave and trusted generals उन्होंने अपने बहादुर और ट्रस्टेड जनरल पे जो थे उन पे यकीन करते हुए उनका कंसल्ट किया उनसे एंड लाइक प्रताप राव गुर्जर और नीराजी रा Rao ji organised his own forces and began to wrest wrest का मतलब होता है छीनना, वापस हासिल करना, ठीक है ना? इसको बोलेंगे रेस्ट ठीक है? Fort after fort from the hand of Aurangzeb और बारी बारी से औरंगज़ेब से अपने किले वापस हासिल करने शुरू कर दिए। The Maratha soldiers were determined even to die for Shivaji और मराठा जो सोल्जर थे शिवाजी के लिए मरने को तैयार थे। The bravery and the determination helped them to recover the forts under the Mughal possession और मुगल पोजेशन मतलब मुगल पोजेशन यानी अधिकार, मुगल अधिकार में जो थे उनको ब्रेवरी यानी बहादुरी और दृढ़ निश्चय के बल पे शिवाजी हासिल करते जा रहे थे। वन आफ्टर, ये आफ्टर लिखा हुआ है ना, बीच में स्पेस छूट गया, आफ्टर अनदर, एक के बाद एक अपने के लिए हासिल कर रहे थे। Such was the state of un state of affairs in January 1670 ये उस समय की बात है कब? 1670 की। Though Shivaji's force capture many forts in Deccan Deccan के अंदर बहुत सारे किले उन्होंने हासिल कर लिए थे। He he did not feel very happy till he took back the great and important fort of Kondhana Kondhana जो इनका किला था उसको हासिल किए बिना अभी शिवाजी खुश नजर नहीं आ रहे थे। His mother Jijabai was also equally anxious that her son should get back, यहाँ पे बैक लिखना, बैट हो गया ना, back the strategic strategic fort soon. वो जो स्ट्रेटेजिक कहने का मतलब जो रणनीतिक इनका किला था वो जब तक हासिल नहीं कर पाए तब तक उनकी माता जीजाबाई भी काफ़ी परेशान थी, ठीक है। He said to him, जीजाबाई ने शिवाजी से कहा, Shivaji I love the fort of Kondana because of its importance and unless that is taken back from the Mughals my heart will never be at rest. मेरे को चैन नहीं आएगा जब तक ये किला हमें वापस हासिल नहीं हो जाए। I am pleased to see the brave deeds of you Malwas and faithful general who have so far तुम्हारे so far driven out of the Mughals from many a fort. जो तुमने जितने भी मालवास वगैरह जितने भी किले हासिल किए, बड़ी अच्छी बात है सबकी, लेकिन I shall be happier if you can, if they can recapture, recapture in पुनः हासिल करना, Kondana too as soon as possible, जितना जल्दी हो सके, जब तक ये नहीं हाथ आएगा तब तक चैन नहीं आएगा। Shivaji felt immensely happy, immensely यानी बहुत ही ज़्यादा शिवाजी को खुशी हुई at this, for he too had the same keen urge, keen यानी बहुत ही ज़्यादा उनके अंदर भी यही इच्छा थी, उत्सुकता थी कि वो हासिल करें, लेकिन अब माता ने बोल दिया तो अब जल्दी काम होगा। He said dear mother your wish will be carried out, आपकी जो इच्छा पूरी की जाएगी, and that too without delay, बिना किसी देरी के जल्दी इसे पूरा करेंगे। I will not enjoy a hearty meal, मैं चैन से खाना नहीं खाऊंगा, एंड और साउंड स्लीप, और स्लीप सोऊंगा नहीं, टिल वी रिकैप्चर कोंडाना, जब तक कि मैं कोंडाना को हासिल नहीं कर लेता तब तक मैं आराम से खाऊंगा नहीं, नहीं सोऊंगा। ठीक है, अब इसके क्वेश्चन देखते हैं। What type of king was Shivaji the Great? तो he was very brave and kind. ठीक है, जो हमने सबसे पहली लाइन में पढ़ा है, ठीक है ना, यहाँ पे मिल जाएगा आपको, ये लाइन लिख देनी है आपको यहाँ पर, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपने, नेक्स्ट है which fort was the strategic fort, कौन सा था? तो ये फोर्ट, इसका नाम लिख देंगे, ठीक है ना। Kondana fort was the strategic, यहाँ पे विच की जगह सिर्फ ये नाम लिख देना है। Who was Shivaji? Shivaji was a Maratha king, ठीक है ना, ऐसे लिख देना, लाइन आराम से मिल जाएगी अंदर। Shivaji was a Maratha king, ठीक है ना। अगला है how did Shivaji come out of the prison of Aurangzeb? Aurangzeb की प्रिजन, प्रिजन इन जेल, कैद खाने से बाहर कैसे आए? तो यहाँ पे लिखेंगे he thought of a clever plan and escape from there in Maratha, ठीक है ना, यहाँ से एस्केप फ्रॉम द प्रिजन लिख देंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये आंसर हो जाएगा, he thought of a clever plan by helping their जो सोल्जर्स थे, सिपाही थे, उनकी मदद से बाहर आ गए थे, ठीक है ना। अगला है what did Shivaji do to get back his fort? Fort हासिल करने के लिए उन्होंने क्या किया? तो देखिए फोर्ट हासिल करने के लिए उन्होंने ट्रस्टेड, कंसल्टेड, ठीक है ना, his brave and trusted general like इनसे कंसल्ट किया एंड ऑर्गेनाइज एक फोर्स, यहाँ से लिख देंगे, ठीक है ना। He organized his own forces and began to wrest the fort after fort from the hands of Mughal. ये जो औरंगजेब है उसके जो कब्जे में थे उन सभी को छुड़ाने का फैसला कर लिया, यहाँ से लिख देंगे, ठीक है ना। अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, What helped Maratha to recover the forts, किस चीज़ ने हेल्प की थी मराठा की रिकवर करने के लिए? तो यहाँ से देखिए लिखेंगे हम द ब्रेवरी, दिस ब्रेवरी की बजाय लिख देंगे क्या कि the Maratha soldiers were determined even to die for Shivaji. This bravery and determination help them recover the fort under the Mughal possession one after another, यहाँ तक लिख देंगे, ठीक है ना। तो ये आंसर हो जाएगा अपना यहाँ से लेके, और थोड़ी लाइन कट गई, यहाँ से ये इतना और फिर ये यहाँ तक, ये आंसर कर देंगे, ठीक है ना। अगला देखते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट है, who was the mother of Shivaji? तो Jijabai was the mother of, वो की जगह लिख देंगे जीजाबाई, ठीक है ना। अगला देखिए, find out the word from the passage which means win back from the enemy. Enemy से वापस जीतना, उसको हम क्या कहते हैं? रिकैप्चर कहते हैं। क्या कहते हैं? रिकैप्चर, ये रहा वर्ड रिकैप्चर, ठीक है ना। अगला देखते हैं, सिमिलर वर्ड चाहिए था और अगले में चाहिए ऑपोजिट, कावर्ड। कावर्ड यानी होता है डरपोक, तो इसका होगा brave, B R A V E brave, ठीक है ना, ऐसे लिख देना। यहाँ पे आपके सेक्शन ए कंप्लीट होता है, जो आपको ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे और हो सकता है पैसेज हूबहू मिल जाए। अब बात करेंगे अपने सेक्शन बी, फिर ग्रामर का सेक्शन आएगा सी, ठीक है ना। अब देखते हैं सेक्शन बी, इसमें आपको क्या मिलेगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले क्वेश्चन यही रहेगा, क्या आपको लिखना है पिताजी को या किसी को भी लिखने को बोल सकते हैं इनफॉर्मल लेटर, ठीक है ना। Imagine that you are Aditya living in government hostel Bayana. मान लीजिए आप नाम जो दे रखा है पेपर में वही लिखना, लेटर लिखना पिताजी को, ये बताइए कि हॉस्टल लाइफ के बारे में बताइए, और आप इन पॉइंट्स का यूज़ कर सकते हैं। तो जो इंपॉर्टेंट लेटर है आपको इस वीडियो के नीचे आपको प्लेलिस्ट मिलेगी, उसमें मिल जाएंगे, ठीक है ना। अपलोड किए हुए हैं कुछ और नए आपके लिए अभी अपलोड हो जाएंगे, ठीक है ना। फिर है डेली रूटीन, मतलब ये सारा पिताजी को बताना है। अगर ये नहीं करना चाहो तो उसके बाद में आप ये, अ, लिख सकते हैं ईमेल, ठीक है ना। और इम्पोर्टेंट ईमेल तो आप निश्चिंत रहिए, उससे बाहर ईमेल आएगा ही नहीं, आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है ना। आपको, अ, request him to counsel how to face, uh, face board exam, board exam को फेस कैसे करें उसके बारे में, ठीक है। छः नंबर का रहेगा ये क्वेश्चन आपके, ठीक है। फिर आएगा शॉर्ट पैराग्राफ, या तो आप एडवांटेजेस ऑफ मॉर्निंग वॉक, या फिर आपके रहेगा annual function of your school, ठीक है ना। एनुअल फंक्शन ये तो इस साल मतलब टेंथ में भी आया है, ठीक है ना, टेंथ बोर्ड में ये आया है, और आपके लिए भी इनके चांसेस हैं यहाँ से आ जाए। और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपके एग्जाम में आने वाला है वो तो सारे आपको यहाँ मिल ही रहे हैं, ठीक है ना। आपको तीन चार मिलेंगे, उनमें से याद कर लेना, उनसे बाहर कुछ आना नहीं है, ठीक है। फिर अपने रहेगा स्टोरी राइटिंग, या तो आप एक स्टोरी दे देंगे, ये वाली स्टोरी लिखिए, ठीक है, ओल्ड फार्मर है उसके चार बेटे हैं, ठीक है ना। या फिर आप ये लिखना आपको स्टूडेंट और टीचर के बीच में कन्वर्सेशन, कन्वर्सेशन मतलब डायलॉग राइटिंग आएगी आपको, ठीक है ना। ये भी छः नंबर का रहने वाला है, ठीक है। तो इन सभी के, उम, आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो सारे मिल जाएंगे, ठीक है। फिर आते हैं अपने ग्रामर पे।
ग्रामर सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ईजी रहता है, ठीक है ना। लेकिन क्योंकि इस साल कुछ चेंजेस हुए हैं तो आपको उसके हिसाब से ही प्रिपेयर करना है। ग्रामर के जितने भी टॉपिक है वो सारे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे प्रैक्टिस पेपर के साथ, ठीक है। चलिए देखते हैं, fill in the blanks with the correct, अच्छा करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लिखनी है आपको, कहने का मतलब टेंस वाला क्वेश्चन है, ठीक है। तो they dash to the market last week, जब भी आपको last week, last day, last month या एगो मिल जाए, ठीक है ना, या ऐसे वर्ड यस्टरडे मिल जाए, ऐसे वर्ड जो सिंपल पास्ट को दिखाए, तो वहाँ पे सेकंड फॉर्म, तो गो का कर देंगे went, W E N T, इसमें वेंट भर देंगे पहले में, ठीक है। अगला देखिए, I dash a book when my friend came in, यहाँ पे देखिए वेन आया है, वेन के बाद में आया सेकंड फॉर्म, यहाँ पे दो काम हो रहे हैं, वेन वाले में ध्यान रखना काम हमेशा दो होंगे, दो सेंटेंस होंगे, ठीक है। तो एक एक्शन छोटा हो सकता है, एक बड़ा हो सकता है, क्या हो सकता है, लॉन्ग, एक शॉर्ट एक्शन हो सकता है, ठीक है। जो लॉन्ग होगा उसमें पास्ट कंटिन्यू, मतलब वॉज और वर के साथ, वॉज या वर के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाना होता है, और जहाँ शॉर्ट एक्शन होता है वहाँ वर्ब की सेकंड फॉर्म भरनी होती है। तो आपने कहा कि वर्ब की सेकंड फॉर्म तो यहाँ लिखी हुई भाई कि अब ये लॉन्ग एक्शन होगा तो हमें ये करना, पढ़ते हैं वापस, आई डैश अ बुक, अच्छा किताब पढ़ने का काम हो रहा है, रीड, ठीक है, हो रहा था, पास्ट में रहेंगे सेंटेंस, ये ध्यान रखना। यहाँ पे वैन आया, फिर आया माय फ्रेंड कम इन, अब ध्यान दीजिए कम इन मतलब अंदर आना, पढ़ने के मुकाबले तो ये काम छोटा है ना, इसका मतलब यहाँ पे सेकंड फॉर्म आई है, ठीक है। और यहाँ क्या आएगा, तो यहाँ ये अंदर आने के मुकाबले में ये छोटा काम है, बस इतना ध्यान रखना। जैसे किसी ने कहा कि मैं तो बहुत दूर से आया हूँ, दूर से आने का कोई मतलब नहीं है, जब ये काम चल रहा था तो आप उसके पास आए ना, टाइम वही माना जाता है, ठीक है। तो ये लंबा काम हुआ तो I was reading, I was reading भर देंगे इसमें, ठीक है। अगला देखते हैं, my grandmother dash a new rosary every day, rosary यानी जो माला होती है वो बाई बाई यानी खरीदना, every day present simple tense, every day, every month, every year, या फिर ऑलवेज, ऑफन, ठीक है ना, ऐसे वर्ड आ जाए, सेल्डम, ओकेजनली, ठीक है ना, ऐसे वर्ड आ जाए तो हमेशा प्रेजेंट सिंपल टेंस। तो माय ग्रैंड मदर ये सिंगुलर है, एक वचन है, तो ये वर्ब है, ये भी प्लूरल है, ये तो प्लूरल है, इसमें सिंगुलर करना पड़ेगा, B Y S buys, my grandmother buys a new rosary every day, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपने, Ishant dash war museum next month, अब नेक्स्ट मंथ दिखाता है फ्यूचर सिंपल को, ठीक है ना। तो ईशांत विल विजिट, क्या आएगा, विल विजिट, ठीक है। फ्यूचर सिंपल में सेल विल के साथ फर्स्ट फॉर्म लगती है, ठीक है ना। अगला देखते हैं, fill in the blanks with the proper form of the verb given in the brackets, bracket के अंदर दी हुई है उनमें से आपको है ना प्रॉपर वर्ड चुनना है, फॉर्म नहीं है यहाँ पे, ठीक है, प्रॉपर वर्ड चुनना है, ठीक है। चलिए देखते हैं, the student dash got injured come back to attend classes. अब यहाँ पे द स्टूडेंट यहाँ पे वर्ब आया, वर्ब का खास बात ध्यान रखना, वर्ब से पहले हमेशा यहाँ पे हु ही आता है, ठीक है, ये ध्यान रखना, ठीक है। वूम, वूम यानी जिनका, हु यानी जो, या फिर वो अगर शुरू में होता है इसका मतलब होता है कौन, और लाइन के बीच में होता है इसका मतलब होता है जो। तो क्या हुआ, the student who got injured, विद्यार्थी जो कि चोटिल हो गया, ठीक है ना, ऐसे, ठीक है ना। तो यहाँ पे आएगा who, W H O who. ये आपके रिलेटिव प्रोनाउन है और ये आपको अच्छे से तैयार करना है, ये दो नंबर के आपके एग्जाम में आने वाला सवाल है, ठीक है। अगला है the lady dash cat died was very sad. अब यहाँ पे आया है कैट और विच कैट, विच कैट नहीं, विच आता है नॉन लिविंग, मरी हुई चीज़ों के लिए, मतलब मरी हुई तो नहीं, मरी हुई तो बिल्ली है ही, ठीक है, नॉन लिविंग थिंग जो जीवित नहीं होती उनके लिए। अब बिल्ली भी मर गई आप सोचेंगे, लेकिन यहाँ पे नहीं, पहले तो लिविंग थी ना, तो वूज, ठीक है, ये लेडी मतलब यहाँ पे रिलेट करना है लेडी से, ठीक है ना। द लेडी हुज कैट, जिसकी बिल्ली, ठीक है ना, whose cat died was very sad, lady जिसकी बिल्ली मर गई वो बहुत उदास थी, ठीक है ना। अगला देखते हैं जिसमें आपको सुटेबल डिटरमाइनर्स फिल करना है, ठीक है। तो देखिए कैसे करेंगे। We don't have dash money, देखिए नेगेटिव आ गया और मनी को हम गिन भी नहीं सकते, ठीक है ना, तो मच, मच, ठीक है ना। मैनी मनी होता नहीं क्योंकि मनी है अनकाउंटेबल होता, तो इसके लिए आएगा मच, ठीक है। अगला देखते हैं dash students pass the exam this year, इस साल है ना एग्जाम में स्टूडेंट है ना वो क्या अ फ्यू या अ लिटिल पास हुए हैं, तो अ लिटिल आता है अनकाउंटेबल जिसको नहीं गिन सकते, लेकिन यहाँ स्टूडेंट्स है इनको हम गिन सकते हैं, तो यहाँ पे हम भर देंगे अ फ्यू, ठीक है। My mother has not bought dash new books recently, recently अभी कोई खरीदी नहीं है, तो देखिए नॉट आया, अगर नॉट नहीं होता तो हम सम बुक्स कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे नॉट आया नेगेटिव हो गया तो एनी, ठीक है, एनी न्यू बुक्स रिसेंटली, ठीक है। अगला देखते हैं अपने, अब आपको यहाँ पे सूटेबल प्रीपोजिशन भरनी है, ठीक है ना। प्रीपोजिशन बहुत ही शानदार आपको यहाँ वीडियो मिलेगा, उसके बाद में आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं प्रीपोजिशन में तो, ठीक है, इन ग्रामर के टॉपिक में देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है। हर मदर केम हियर बस, तो आपने कहा ये बाय बस, ठीक है ना, बाय बस। अच्छा बस तो इन बस के तो अंदर बैठ के आई आप सोचेंगे, तो ध्यान रखना जब भी अपने बस, ठीक है, कार ये हो तो इनमें बाय कार बाय बस ऐसे लिखना, लेकिन अगर इनके आगे पहले लग जाए article a bus a car, तो in a bus in a car ऐसे होगा। मतलब ये जो आर्टिकल है ये आ जाए तो इन लगाना, और अगर ये चीज़ नहीं आए, ये नहीं हो तो फिर बाय लगाना आपको, ठीक है ना, सिंपल सी चीज़ है ये, ठीक है। अगला देखना, she can swim dash the river, तो यहाँ पे अक्रॉस द रिवर, क्योंकि वो नदी को तैर करके पार गई है, ठीक है ना, तो ये रिवर है, ठीक है ना, अब इसके अक्रॉस इधर चली गई, ठीक है ना, ऑन होता नहीं है, ठीक है ना, ऑन नहीं हो सकता, ठीक है। My book Is laying the table, तो ऑन द टेबल, यहाँ पे क्या होगा, ऑन द टेबल, ठीक है ना। इस प्रकार से ये सेक्शन सी कंप्लीट हुआ। अब डी में आपको जो पहला पैसेज मिलेगा वो मिलेगा आपके आठ नंबर का। कितने नंबर का, आठ नंबर का रहने वाला है, ठीक है। और अपने ये चैप्टर के हैं, ठीक है ना, संतोष यादव वाला जो चैप्टर है ना, उसके अंदर से ये चैप्टर दिया गया है, ये आपके बहुत बार पढ़ा हुआ है, ठीक है ना। तो इसको एक बार सीधे इसके क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है ना। Who scaled Mount Everest twice, दो बार कौन चढ़ा है माउंट एवरेस्ट पे, तो संतोष यादव, ठीक है। Which blessing did Santosh grandmother want from the holy man, holy man से संतोष की दादी को कौन सी विश चाहिए थी, तो यहाँ देखिए मिल जाएगा आपको कि उनके क्या हो जाए, लड़की हो जाए घर में, ठीक है ना। तो यहाँ पे मिल जाएगा अपने यहाँ पे, ठीक है। When her mother was expecting Santosh travelling holy man giving her blessing assume that she wanted a son, ठीक है ना। होली मैन ने सोचा कि वो सोचेंगे कि बेटी मांग मांगेगी, ठीक है, लेकिन उन्होंने क्या मांग लिया, who was standing close by him that telling not want a son, holy man was very surprise. उन्होंने कहा कि उनको बेटा नहीं चाहिए, ये उनसे मांगा था, ठीक है ना, बेटी चाहिए उनको, ये मांगा था, ठीक है। अगला है how many brothers did how many brothers does Santosh have, ठीक है। What is the name of Santosh village, गांव का नाम, ठीक है। और what does Santosh mean, ठीक है ना। ये बड़े सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, ये आप इसको आराम से कर सकते हो, ठीक है। संतोष मीन्स कंटेम्प्ट, ठीक है, जिसको बोलते हैं अपने सिंपल से शब्दों में संतुष्टि, संतोष यानी संतुष्टि, ये वर्ड मिल जाएगा, ठीक है ना। कंटेंटमेंट यानी संतुष्टि, संतोष का मतलब यही होता है, ठीक है ना। मतलब संतोष आ गई घर में तो संतुष्टि आ गई, ऐसा हो गया, ठीक है। तो ये सिंपल सिंपल वर्ड आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है ना। और यहाँ पे बोला है विच वर्ड सेटिस्फैक्शन, तो कंटेंटमेंट, ठीक है ना, इसका आंसर भी वही होगा। फिर आपके रहेंगे बुक्स के क्वेश्चन आंसर। ये थोड़ी दिक्कत आती है नाइन्थ के विद्यार्थियों को, इनमें दिक्कत रहती है क्योंकि एट्थ तक क्वेश्चन आंसर कम ही पड़े होते हैं, ठीक है ना, और सीधे नाइन्थ में आते ही प्रश्न उत्तर आते हैं। तो ये अपने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इन सभी के आंसर आपको कहाँ मिलेंगे, तो सारे आंसर हैं अपने चैनल पे, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है उन सभी के आंसर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। यहाँ देख सकते हैं आपके किस प्रकार से आपको क्वेश्चन दिए हुए हैं, उसी प्रकार से आपको एग्जाम में करने हैं। जैसे आपको ये जो क्वेश्चन मिलेगा ना पोइम में, पोइम की खास बात ये होगी कि आपको चार लाइनें दे देंगे, और पहले होता था आपने काफ़ी लंबी चौड़े लिखना, लेकिन इस बार क्या होगा, आपको बस ये क्वेश्चन दिया हुआ है और आपको इसके अंदर सिर्फ आपको आंसर ढूंढ लेना है, ठीक है। इन चार लाइनों को पढ़ना है और इनके अंदर से यहाँ पे आंसर आपको चूज कर लेना, करेक्ट आंसर कौन सा होगा, और ये भी ऑप्शन में रहेगा आपके, ठीक है। फिर बड़े क्वेश्चन भी हैं, पाँच नंबर वाले क्वेश्चन भी आएंगे, अपने दूसरी बुक से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हर तरीके के से क्वेश्चन है। और लास्ट में आपसे सबसे बड़ी बात कि लास्ट में आपसे क्या पूछा जाएगा, तीन क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे, ठीक है, तीन क्वेश्चन ऐसे होंगे जो चार, तीन नहीं चार क्वेश्चन होंगे जो एमसीक्यूज फॉर्म में होंगे। कहने का मतलब ये बहुत ही स्कोरिंग कह सकते हैं, चार नंबर बड़े ही आसान होते हैं। क्यों? क्योंकि आपको जो अपनी सेकंड बुक है मोमेंट्स, उसमें से आपको क्वेश्चन पूछेंगे एमसीक्यूज फॉर्म में, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आपको इनका सोल्यूशन कर लेना है, ठीक है। अगर इनका आप सोल्यूशन जानना चाहते हैं, देखिए पहला क्वेश्चन क्या है अपने, पहला है कि अपने उन्नीसवें का पहला, what did Leskov become later, बाद में क्या बना ये आदमी, तो नोटेरी, ठीक है ना, अ नोटेरी, ठीक है। What did the author borrow from his aunt to go to school, school जाने के लिए उसने अपने आंटी से क्या बोरो किया था, टेनिस शूज, ठीक है। Who was Behrman, Behrman कौन था, तो ये अपने क्या था, एक पेंटर, ठीक है ना। फिर है what did Iswaran often see at night at his work place, वो अपने हमेशा वर्क प्लेस पे क्या चीज़ें देखता था, तो उसको भूत ही भूत नजर आते थे, गोस्ट, ठीक है ना। इस प्रकार से आपका पेपर रहने वाला है, ठीक है ना। तो इसको अच्छे से तैयार करिए, ठीक है, और ऐसे ही क्वेश्चन बनेंगे, बाकी सारे सब्जेक्ट के पेपर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।